Praise the Lord everyone, God bless you all, एक बड़ा चमतकार खुदावन ने किया, जिसे देखकर आपका विश्वास बढ़ेगा और आपके जीवन में भी बड़े काम होंगे एक बेहन जो काफी उमर की है और पिछले 6 साल से वो बिमार थी, बिलकुल भी चल नहीं पा रही थी उसके घरवालों ने उसके लिए एक चार पाई काट कर बनाई, उसी पर वो टॉयलेट बातरूम जाया करती थी, उसका बहुत बुरा हाल था लेकिन आज उसे कैसे भी करके सुकपाल नाना मिनिस्ट्री चर्च में लेकर आए आईए उस सीन को देखते हैं कि कैसी आज खुदावन ने उसे इंस्टेंट हील किया, कैसी चंगा किया, कैसा ये बड़ा काम खुदावन का आईए देखते हैं क्या हो ऐसी क्या हो ऐसी चलनी सकते, फॉल बॉड़ी में दर्द है शेसाल से निचलती है, शेसाल से चलती ही नहीं काम इन आ इक रिदमे, श्षास करती है चलना चलना जो है चलना, पका, इना विश्वास है चलो अख़ा बंद करो परमेश्व चंग लानका दन खुदावन मैं नहीं जानता इसकी टांगों में क्या हुआ है लेकिन तुने मुझे अदिकार दिया है कि मैं प्राथना करूँ और तेरी सम्मर्थ काम करे इसी समय में हाथ रखता हूँ क्योंकि तेरा वचन कहता है रोगियों पर हाथ रखो के रोगी चंगे हो जाएंगी इसकी टांगे जो जाम है जो भी रोग है जो नीचे का धर बलाव का है खुल जाए खुल जाए ये इसी समय में इसकी टांगों में जाना जाए ठच जो भी अंदकार, रोग, इसकी टांगों के अंदर खत्म हो जाई घुदा इसे खड़ा कर चुकिया इसकी टांगों में बल आ चुका है, खड़ी हो चुकिया उठो, उठो, उठो उठो, उठो, तर जाओ दन्यवाद कर के चलो, चलो, तारीव करे oh क्स Chingna अब अपने आप चलो आओ श्वास से आओ थारी करो खुदा बंदेखो शेसल मर्शाल पर बैट कपर दी शेक साल से सकिंट्डा में पास घरीदी नहीं कि रोगी नहीं कि रोगी चुन्दा मत करने कि रोगी यहां पाई आप पुछी वाला मन बनाओ है आए यह अची बाइन है यह जो पर मेश्वा इसकी टंगे पूरी कम गरे और आखो में जो बोलती नजर निया ता आखो से भी तिके ठच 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 अब चलो अच्छे से अच्छे से चलो शाबाश हाई शाबाश तो बड़े बड़े काम देखेगा तो देखा किलीसिया एक बड़ा चमतकार कैसे खुदा ने इस सिस्टर को जो चल नहीं पा रही थी और उसकी टांगे पे पूरी तरह जाम हो चुकी थी ब्लोक हो चुकी थी वो कैसे खुल गई कैसे ये चलने लगी खुदा वन ने इंस्टेंट काम किया इसे चंगा किया अगर आप भी चाते हो ऐसे कामों को अपने जीवन में तो आप भी यहां आ सकते हो सुपाल रादा मि प्राइबल स्कूल न्यू बाइपास तरं तरं रोड राजेवाल चौंग आप अगर दूर से आ रहे हो या किसी दूसरी स्टेट से आ रहे हो तो आपको दो या तीन दिन तक यहां चर्च में रुकना होगा ताकि हम आपको वो बाते बता सकें जिससे आपका निश्य कारा होगा यह हमारे हेल्प लाइन नंबर्स हैं आप इन नंबर्स पर कॉंटेक करके यहां चर्च में आ सकते हो प्रात्ना करवा सकते हो गौड ब्लस यू आल